पथरिया से बस्पा विधायक रामबाई ने कमलनाथ सरकार को चेतावनी दे दी है जी हाँ रामबाई ने कमलनाथ सरकार को खुले तौर पर धमकी देते हुए कहा है कि यदि उन्हें मंत्री नहीं बनाया गया तो उनकी सरकार का हाल भी करनाटक जैसा हो सकता है देखिए ये खास रिपोर्ट का भी है मध्यप्रदेश की सरकार बैसाखी पर्ट की है निर्दली विधायकों का कोई भरोसा नहीं है मैं नहीं चाहती कि करनाटक जैसी स्थिय यहां बने सरकार बनाते समय कॉंग्रेस ने हमसे वादा किया था कि वहां हमें मंत्री बनाएंगे लेकिन ऐसा नहीं हुआ जो हमारी बहनजी ने समर्थन दिया है मैं अपने कांगरीस पाइटी को तब बरतमान उनकी सरकार है और यह हम लोगों की हम लोग बीएसपी पाइटी से दो बिधायक हैं तो हमारी बहनजी ने उनको समर्थन किया तबी इनकी सरकार वनी तो हम लोगों की मांग नहीं है हम के च्छेत्रि की जंता की मांग है हमाएं दोनों विधायकों की हमारी भी और संजू भहिया की भी कि आगर आज गिश्तीतिमें आप मंतरी नहीं बन पाई तो फिर कवं जीवन में असो मोका में लहन तो मंतरी पत्तों आप लोगों को दीदी मिलना चाहिए 230 सीचों वाली विधान सभा में कॉंग्रेस ने 114 और भाजपा ने 109 सीट जीती थी कॉंग्रेस सरकार को बसपा के 2 सपा के 1 और 4 निर्दली विधायों को ने समर्थन दिया था भाजपा लगातार सरकार कराने का दावा कर रही है ऐसे में MLA मैडम की धमकी ने चर्चाओं का बाजार गर्म कर दिया है ब्यूरो रिपोर्ट MP News भुपाल